Redirection और Pipes के बारे में इस Spoken Tutorial में आपका स्वागत है, मैं Linux Operating System का उप्योग कर रही हूँ, हम यह मानते हैं कि आपको पहले से ही Linux Operating System के बारे में जानकारी है और Commands के बारे में कुछ बुनियादी जानकारी है, वज़ि आप इच्छुक है तो नहींने लिखे website पर यह दूसर में उप्योगित सभी Command Lower Case में हैं, अन्यता कचित हैं, Linux में अधिकांश कार्य हम Terminal के माधियम से करते हैं, जब हम Command का निश्पादन करते हैं, हम साधार अंतह कीवोड से टाइप करते हैं, मानिए कि हमें समय और दिनान पता करनी हैं, हम Date टाइप करते हैं और Enter दबाते हैं, अतह साहम साधा अंतह कीवोड से इंपुड देते हैं, उसी प्रकार हम देखते हैं कि हमारी Command का Output Terminal विंडो पर भी प्रदर्शित होता है, यह भी मानिए कि जब हम किसी Command को निश्पादित करते हैं, कुछ Error भी आते हैं, उधहरन स्वरूप हम Cat Space AAA टाइप करते हैं, अब जा सकता है, AAA नाम से कोई भी फाइल मौजूद नहीं है, अतह हम एक Error प्रदर्शित होती है, अब यह Error Terminal विंडो पर भी आती है, इसलिए हम Error Reporting Terminal पर भी देखते हैं, अब Inputting, Outputting और Error Reporting कमान से संबंधित तीन विशेश कारी हैं, Redirection के बारे में सीखने से पहले हमें दो महत्वपून सिध्धानतों के बारे में जानना चाहिए, जो है Stream और File Descriptor, Linux Shell जैसे के Bash, Input को ग्रहन करता है, और अनुकरम के रूप या अक्षरों की Stream में Output भेजता है, प्रत्यक अक्षर इसके एक पहले या इसके एक बात से स्वत आदी में जाती है, या Keyboard विंडो आदी से आती है, Linux में प्रक्रियाओं की प्रत्यक Open File एक पूर्णां संख्या के साथ संयुक्त होती है, इस सांख्यक Value को File Descriptor के रूप में जाना जाता है, Linux Shell तीन Standard I-O Stream का उप्योग करते है, इन में से प्रत्यक सूपरिचित File Descriptor के साथ स इसके पास File Descriptor 1 है, STDRR Standard Error Stream है, यह Error Output कमांद से प्रत्यक करता है, यहाँ File Descriptor 2 है, Input Streams प्रोग्रामों को Input Upload कराता है, स्वतह से यह Terminal की Strokes से लेता है, Output Streams Terminal पर स्वतह से अक्षरों को प्रिंट करता है, Terminal पहले एक SKY Type Writer या Display Terminal था, लेकिन अब Graphic Desktop पर एक Text Window है, हबने देखा कि स्वतह से तीन Streams कुछ File से जुड़े हैं, लेकिन Linux में हम इस स्वतह विवहार को बदल सकते हैं, हम इन तीन Streams को अन्य File में जूड़ सकते हैं, इस प्रक्रिया को Redirection कहते हैं, अब देखते हैं कि तीन Streams में Redirection कैसे होता है, पहले देखते हैं, Standard Input कैसे Redirect होता है, हम Left Angle Bracket Operator का अपयोग करके File से Standard In को Redirect करेंगे, देखते हैं कैसे, हम जानते हैं कि WC Command का अपयोग File में अक्षरों, शब्दों और रिखाओं की संख्या जानने के लिए किया जाता है, Terminal पर WC Type करें, अ इसका मतलब है कि हमें Keyboard से Enter करने की जरूरत है, कुछ Text Enter करते हैं, This Tutorial is very important, अब Enter दबाएं, अब Ctrl और D की साथ में दबाएं, अब Command उन रिखाओं पर कारे करेंगे जिन्हें हमने प्रविष्ट किया है, Command Terminal पर एक Output देगी, अब यहां WC Command के बाद कोई भी File नहीं दी गई तो यह Standard Input Scream से Input लेगा, अब Standard Input Scream स्वतन से Keyboard से जुड़ जाती है, इसलिए WC Keyboard से Input लेगा, अब यदि हम WC Space Left Angle Bracket Space Test1.txt लिखते हैं, क्या होता है कि WC हमें File Test1.txt में अक्षरों, शब्दों और रिखाओं की संख्या बताएगा, अब WC Space Test1.txt टाइप करें, हमें समान परिणाम दिखता है, अतह फर्ग क्या है, जब हम WC Space Test1.txt लिखते हैं, कमान फाइल Test1.txt को खोलती है और उसे Read करती है, लेकिन जब हम WC Space Left Angle Bracket Test1.txt लिखते हैं, WC तब भी किसी फाइल को नहीं खोलता है, उसके बजाए Standard In से Input लेने लगता है, अब हमने Standard In को File Test1.txt में ने रेशित किया है, अतह कमान टेस्ट 1 से Read करती है, लेकिन वासे में पता नहीं कि Standard In में Data कहां से आ रहा है, अतह हमने देखा कि Standard Input को कैसे Redirect करते हैं, अब हम देखते हैं Standard Output और Standard Error को कैसे Redirect करें, आपको File को लिखने का अधिकार होना चाहिए, यदि File मौजूद नहीं है, तो बनाई चाती है, यदि यह मौजूद है, तो बिना किसी सुचना के मौजूद विशह वस्तूवों साधर तर लुप्त हो चाती है, यदि इसे हटा देते हैं, तो Standard Output File Descriptor 1 माना चाता है, उसलिए Single Right Angle Bracket 1 Right Angle Bracket के सामानतर है, लेकिन Error Stream Corridor करने के लिए आपको Two Right Angle Bracket या Two Right Angle Bracket का उप्योग करना पड़ेगा, अब इसे विखारिक रूप में देखते हैं, पिछले अधारन में हमने देखा कि File या Standard In में WC कमान का परिणाम Terminal Window पर प्रदर्शित होता है, क्या होगा, यदि हम इसे Terminal पर प्रदर्शित नहीं करना चाहते हैं, हम इसे File में Store करना चाहते हैं, ताकि जानकारी बात में इस्तिमार की जा सके, स्वतर से WC अपना Output Standard Out में लिखता है, स्वतर से Standard Out Terminal Window से जुड़ा होता है, उसलिए हम Output को Terminal में देखते हैं, लेकिन यदि हम Standard Out को File में Reader कर सकें, तो WC कमान से Output को उस File में लिखा जाएगा, मानिए कि हम WC Space Test1.TXT Right Angle Bracket WC Results.TXT लिखते हैं, और Enter the Bind, अब देखें कि क्या यह वास्ता में हुआ, हम WC Underscore Results.TXT की विशर वस्तू को Cat Command के माधियम से प्रजर्शित कर सकते हैं, हाँ, यह हुआ है, मानिए कि हमारे पास उसी डिरेक्टरी में Test2 अन्य फाइल है, अब हम फिर से Test2 फाइल के साथ कमान स्पादित करते हैं, हम WC Space Test2.TXT Right Angle Bracket WC Underscore Results.TXT टाइप करते हैं, आतहा WC Results फाइल की विशर वस्तू अधिलेकित हो जाएगी, चलो देखते हैं, इसके बच आए, यदि हम WC Space Test1.TXT Double Right Angle Bracket WC Underscore Results.TXT चलाएं, Standard Error Redirect करना उसी तरह होता है, के विलफर किया है कि इस मामले में हमें Single Right Angle Bracket या Double Right Angle Bracket चिनने के पहले Standard Error के File Descriptor की संख्या का उलेक करना की आवशिक्ता होती है, जैसे हम जानते हैं कि AAA नाम की कोई File मौजूद नहीं है, अब लिखें, WC Space AAA Shell Error देगा, No Such File और Directory, अब मानिए कि हम स्क्रीन पर Error Message नहीं चाहते, वो किसी अन्य फाइल में Redirect कर सकते हैं, इसके लिए हम WC Space AAA Space To Right Angle Bracket Error Log.txt कमांड दे सकते हैं, अब Error Terminal पर नहीं दिखेगी, बलकि यह File Error Log.txt में दिखी होगी, हम यह Cat Error Log.txt कमांड से देख सकते हैं, अब मानिए कि Cat BBB space To Right Angle Bracket Error Log.txt यह कमांड रन करके मैं कोई अन्य एरर करती हूँ, तो कमांड चलाने से पिछली एरर अधी लेकेत हो जाएगी और नहीं एरर दिखाए देगी, देखिए Cat Error Log.txt, यदि हम सभी एररों की सुची चाहते हैं, इसके लिए हम यह कमांड चलाएंगे, WC space AAA space To Right Angle Bracket Error Log.txt हम इसे Cat कमांड का उप्योग करके जाचते हैं, हमने देखा की कैसे Standard Out, Standard In और Standard Error तीनों स्ट्रीम्स अलग से यह रेडर और कुशलता पूर्वक प्रयोग होती हैं, लेकिन इस तर्थिक की वास्तविक शक्ती का अनुमान तब लगा सकते हैं, जब हम स्ट्रीमों का साथ में कुशलता पूर्वक उप्योग करें, वो है भिन्न स्ट्रीमों को जोड़ना. इस प्रक्रिया को पाइप लाइनिंग कहते हैं, पाइप्स का उप्योग कमान की श्रिंखला बनाने के लिए करते हैं, पाइप श्रिंखला में एक कमान के आउटपूट को दूसरी कमान के इन्पूट से जोड़ता है, या इस तरह दिखता है, कमान 1, वर्टिकल बार कमान 2 hyphen option vertical bar command 3 hyphen option 1 hyphen option 2 vertical bar command 4 मानिए कि हम वरतमान डिरेक्टरी में उपस्थित डिरेक्टरी और फाइलों के सम्फूरन संख्या जानना चाहते हैं हम क्या कर सकते हैं हम जानते हैं कि ls space minus l वरतमान डिरेक्टरी की सभी फाइलों और डिरेक्टरी की सुची बनाएगा हम एक फाइल ls space minus l right angle bracket files dot txt के लिए आउटपूर्ट रिजरेक्ट कर सकते हैं cat space files dot txt चलाएं अब प्रत्य एक लाइन फाइल और डिरेक्टरी के नाम से है इसलिए यदि हम इस फाइल में समपूर्ण लाइनों को मापते हैं हम अपने उद्यश को पूर्ण करने के लिए files dot txt का उप्योग कर सकते हैं इसको हम wc space minus l files dot txt कमान का उप्योग कर सकते हैं हाला कि यह हमारी उद्यश को पूरा करता है पर वहां कुछ परिशानिया है पहले हमें एक मध्यवर्थी फाइल files dot txt चाहिए यदि पहली कमान अधिक डाटा प्रसूत करती है तो यह यर्थ में disk memory nest कर या कम कर सकती है यदि हम कई कमानों की श्रंकला बनाना भी चाहते हैं यह पद्धती धीमी है हम इसे pipes का उप्योग करके काफी आसान कर सकते हैं हम ls space minus l vertical bar wc space minus l लिखते हैं और हम अधिक सहुलियत के साथ वह वही परणाम पा सकते हैं ls कमान से output wc कमान के लिए input के रूप में जाता है हम pipes का उप्योग करके कमान की लंबी श्रंकला भी जोड सकते हैं pipes का एक सामान ने उप्योग multiplex display पढ़ने के लिए किया जाता है cd space slash user slash bin type करें अब हम bin directory में हैं अब ls minus l चलाएं हम output को सही से नहीं देख सकते लेकिन यदि हम इसे अधिकता के लिए pipes से जोड़े हम कर सकते हैं सूची के माध्यम से scroll करने के लिए enter दबाएं इसे बाहर आने के लिए q दबाएं यह कुछ कमान थे जो हमें file में काम करने के लिए मदद करती हैं कई अधिक कमान हैं कमान का उप्योग करके उनके बारे में ज्यादा जानना के लिए मैं आपको प्रुथसाहत करती हूं कमान को सीखने का सही तरीका है उनका बार बार उप्योग करना यह मुझे इस tutorial की समापती की ओर ले आता है spoken tutorial talk to a teacher project का हिस्सा है जिसे राश्रीय साक्षर्ता मिशन ने ICT के माधियम से समर्टित किया है इस पर अधिक जानकारी निम्नलेखित वेबसाइट पर उप्लब्ध है यह script देविंद्र के रवानगरा अनवाजित है तता IAT Bombay की तरफ से मैं सकीना आपसे विदा लेती हूं धन्यवाद